फेब्रुअरी आते ही हम अपने लव्ड वंस के लिए कुछ ना कुछ स्पेशल करना चाहते हैं, लेकिन अगर वो अपनी weightloss जर्नी में है तो आज हम उनके लिए बनाएंगे valentinesday special highprotein नरम दिल कबाब, जो मुंह में जाते ही घुल जाएंगे और वो आपके दीवाने हो जाएंगे। रेसिपी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैं सबसे पहले ना मिक्सी जार में डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ का बीटरूट, जिसको ना मैंने छिलके के साथ ही ना प्रेशर कुक कर लिया था दो से तीन विसल के लिए, और फिर उसका छिलका छील कर उसको रफली चॉप कर लिया। दो हरी मिर्च ले रही हूँ, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है, और आप अगर लहसुन खाते हैं तो दो से तीन कलियाँ लहसुन की ले लें। अच्छे फ्लेवर के लिए मैं इसमें थोड़े से ना इलायची के दाने भी डाल रही हूँ। और अब मैंने ना एक कप राजमा लिया है, जिसको मैंने बॉयल करके ना और उसका एक्सेस पानी ना छन्नी में डाल के निकाल दिया था, उसको हम डाल लेंगे और फिर हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से ये ग्राइंड हो गया है, बहुत आसानी से हो जाता है। अब इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब मैं इसमें आधा कप डाल रही हूँ पनीर, मैंने कद्दूकस करके डाला है। आप चाहें तो घर का पनीर होता है ना वो भी डाल सकते हैं, बस ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा उसमें पानी ना हो। अब इसमें ना स्वाद के हिसाब से नमक डाल लें, नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि राजमा को बॉईल करते समय भी ना हमने नमक डाला था। आधा छोटा चम्मच भुने जीरे का पाउडर डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। अब मैं ना इसमें बाइंडिंग के लिए डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच के करीब ना चने का सत्तू। ये जो रोस्टेड चने होते हैं ना उसका पाउडर लिया है, आप चाहें तो भुना हुआ बेसन भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस ये ध्यान रखेंगे कि जो हमने आटा डाला है ना, जो पाउडर, वो हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ना फिर कबाब हमारे ना ड्राई हो जाएंगे। तो हमें चाहिए एकदम सॉफ्ट मुंह में घुलने वाले कबाब, तो उसके लिए यही है कि हम आटा कम से कम डालें ताकि जो हमारा ये डो तैयार होगा ना वो एकदम सॉफ्ट और गीला गीला सा हो। जितना गीला सा होगा ना उतने ही हमारे कबाब सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स कर ली है मैंने, और इसमें ना मुझे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा आटा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसका सीक्रेट यही है कि जब राजमा को भी आप बॉईल करते हैं ना तो आप उसको अच्छे से स्ट्रेनर में डाल के और उसका एक्सेस पानी निकलने दें, और कोशिश करेंगे कि पनीर जो है उसमें भी पानी कम से कम हो। और अब हम इसे शेप करेंगे। तो बस हाथों को हल्का सा चिकना कर लिया है, और आप चाहें तो किसी भी शेप साइज़ में आप इसे बना सकते हैं और बहुत ही आसानी से बन रही है। आप देख सकते हैं कि जो हमारा डो बना है ना ये, ये बहुत ज़्यादा ना गीला नहीं है, हल्का सा गीला होता ना तो ज़्यादा अच्छा होता। मैं आपको आगे उसका रीज़न बताऊंगी। ये देखिए टिक्कियाँ हमारी बहुत ही आराम से बन रही है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। तो आप इस तरह से बना सकते हैं। अब मैं इसे बना रही हूँ valentinesday स्पेशल, तो मैंने इसको हार्ट शेप दे दिया है। बहुत ही आसान है, पहले राउंड कर लें और फिर इस तरह से आप फिंगर से उसको शेप दे लें। तो ये आप अपने लव्ड वंस के लिए बना सकते हैं, थोड़ी सी अट्रैक्टिव हो जाएगी। और इसमें जो भी चीज़ें हमने डाली है आपने देखा ना काफ़ी न्यूट्रिशियस है और highprotein है। तो ये आप बहुत ही आराम से गिल्ट फ्री होकर या तो इवनिंग स्नैक या फिर एज अ डिनर भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये मैंने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। अब मैं इसको कोट करने के लिए ले रही हूँ थोड़े से रोस्टेड पीनट्स, जिसको मैंने ना ऐसे प्लास्टिक बैग में डाल के ना बेलन से क्रश कर लिया था। बहुत ज़्यादा हमें इसका पाउडर जैसा नहीं बनाना है, हल्का सा हम इसे क्रश कर लेंगे। अब जैसा कि मैंने बताया था ना कि मेरा डो बहुत ज़्यादा स्टिकी नहीं था, बहुत ज़्यादा गीला गीला सा नहीं था, तो मैंने यहाँ पर ना एक बड़ा चम्मच ले लिया था मैदा और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर एकदम पतला सा लिक्विड ही हम इसे घोल जैसा बना लेंगे ताकि हम इसमें डिप कर सकें अपनी tikki, ताकि जो मूंगफली है ना वो आराम से इस पर चिपक जाए। हमें इसे ना घोल को गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि फिर ना हमारे जो कबाब्स हैं ना वो एकदम सॉफ्ट नहीं रहेंगे। तो बस हल्का हल्का सा या तो आप ब्रश की हेल्प से इसको ऐसे लगा के और फिर इसमें कोट कर लें। और अगर आप इतना नहीं करना चाहते हैं तो आप ना थोड़े से क्रश किए हुए पीनट्स ना बैटर में ही डाल दें, जो हमारा मिक्सचर है ना उसी के अंदर डाल दें। इस तरह से ना मूँगफली को क्रश करके लगाने से बहुत ही बढ़िया सा क्रंच भी ऐड होगा, साथ ही में ना protein और हेल्दी फैट्स भी ऐड हो जाएंगे। और आप चाहें ना तो ऐसे डिप भी कर सकते हैं tikki को और अच्छे से इसमें कोट कर लें। अगर आपका मिक्सचर ना थोड़ा सा स्टिकी होगा ना तो फिर हमें इस घोल की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही मूंगफली बहुत आसानी से इस पर चिपक जाएगी। तो इस तरह से ना आप सारी टिक्कियों को बना के ना अगर टाइम हो तो पंद्रह से बीस मिनट के लिए मिनिमम फ्रिज में रख दें और फिर आप या तो आप इसको लंबे टाइम तक भी फ्रिज में रख सकते हैं और जब मन हो आप इसको सेक कर इंजॉय कर सकते हैं। अब इसको एंजॉय करने के लिए हम बनाते हैं एक बहुत मज़ेदार सी चटनी। तो मैंने तीन बड़े चम्मच ना एकदम गाढ़ा दही ले लिया है और इसमें एक से दो बड़े चम्मच मैं डाल रही हूँ जो हरी चटनी होती है ना धनिया पुदीने की एकदम तीखी स्पाइसी वाली, उसको। और इसको हम विस्कर की हेल्प से ना अच्छे से फेंट लेंगे। मिक्सी में बिल्कुल ना डालें दही को, नहीं तो वो पतला हो जाता है। तो हमारी ये एकदम क्रीमी और स्पाइसी सी चटनी बनके तैयार है। अब मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है जिसमें हल्का सा बटर डालकर उसको ब्रश से फैला रही हूँ और अब हमारे जो कबाब्स थे ना उसको हम फटाफट से इस पर कुक करेंगे। तो मैंने मीडियम फ्लेम पर ना इसको कुक किया है। करीब तीन से चार मिनट के बाद हम इसको फ्लिप कर देंगे। बहुत ही डेलिकेट होते हैं ये, तो बहुत ही हल्के हाथ से हमें इसे फ्लिप करना है, ये ध्यान रखेंगे। जैसे ही पीनट्स में ना हल्का सा कलर आने लग जाएगा ना गोल्डन सा, तो बस हम इसको पलट देंगे और ये दोनों तरफ से हम ऐसे ही इसको सेक लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ना बीटरूट का कितना बढ़िया सा कलर आया है, एकदम वाइब्रेंट पिंक कलर है। तो देखने में जितने ये अट्रैक्टिव है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी। आपको विश्वास नहीं होगा, जैसे ही बन के तैयार हुए ना विद इन फाइव मिनट्स हम तीनों ने मिलके इसको फिनिश कर दिया। बहुत ही मज़ेदार बने थे। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें रेसिपी को, I am sure ये आपको बहुत पसंद आएगी। और इसकी सॉफ्टनेस मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं ना इसने अपनी शेप को भी होल्ड किया हुआ है, साथ ही ये एकदम सुपर सॉफ्ट भी है। तो ये एकदम मुंह में जैसे घुल सी जाएगी। प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर हिट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ मेरे वीडियोस को शेयर करें और एक कमेंट लिखना तो बनता है। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.